दिखाइए भाई, देखिए यहाँ पे जरा सा कैमरा दिखाइएगा, यहीं पे चाबी है जी। और यहाँ पे देखिए स्टार्ट करने जा रहे हैं, वाह क्या बात है। और देखिए ये स्टार्ट हो गई, स्टार्ट हो गई, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और ये धान डाल रहे हैं, आप लाइव देख रहे हैं। ओ हो हो, थोड़ा सा गिर गया नीचे, कोई बात नहीं, लाइव डेमो है सिर्फ दर्शकों को दिखाने के लिए कि भाई ये सामने हमने इसकी आपके कैसे मशीन चलाई जाती है, कैसे यहाँ पे चावल निकल रही है। अब हम लोग तो भाई वीडियो बना रहे हैं तो उतना पहचान नहीं है कि कौन सा ओरिजिनल है कौन सा डुप्लीकेट है, लेकिन थोड़ा सा ये बता सकते हैं क्या कि ओरिजिनल डुप्लीकेट और क्या फ़र्क कैसे मालूम चलेगा?
सर ये पूरे ऑल इंडिया में आपको सबसे सस्ता मिलने वाला है।
अच्छा,
जी, और रेट में ये दस हज़ार आपको कम करके देंगे, जो आपके वीडियो के माध्यम से आएंगे उसको दस हज़ार का डिस्काउंट मिलेगा।
हम्म, ये सबसे सस्ता की गारंटी कैसे मिलेगी सर?
सर आप ऑल इंडिया पता कर लीजिए, उसका स्क्रीनशॉट लेकर आइए कि सर ये इतना में दे रहा है, उससे दस हज़ार हम कम में देंगे।
अच्छा, हाँ। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं BiharStory Media के धंधा पानी ब्लॉग। झारखंड की धरती से आप सभी को जोहार, नमस्ते, प्रणाम, अभिनंदन और स्वागत। दोस्तों हमेशा से ये कोशिश रहती है कि नए नए जगहों पे जाऊं, कुछ नई स्टोरी लेकर के आऊं, कुछ नई मशीनों को दिखाऊं, कुछ नया उद्योग दिखाऊं, कुछ नए एंटरप्रेन्योर्स दिखाऊं। और उस कड़ी में आज फिर एक रोजगार परक वीडियो के साथ मैं हाजिर हूं। आज फिर आपको Rice Mill Business के ऊपर एक बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। और ये जो जानकारी है हिंदुस्तान मशीन एंड टूल्स, जो कि ये हाल फिलहाल की तकरीबन साल भर पुरानी कंपनी है, उसके थ्रू आपको मिलने वाली है। इसके लिए हम अभिनंदन कर लें सर का। सर बहुत बहुत स्वागत है स्क्रीन पर।
बहुत बहुत स्वागत है आपका भी सर।
जी, क्या नाम है आपका?
सर सुमित दुबे।
सुमित दुबे जी। सुमित दुबे जी, एक परिचय जरूर दीजिए आप अपने सारे इस कंपनी के बारे में।
सर ये हिंदुस्तान मशीन रातू रांची का है, रातू में है, रांची में, रातू चट्टी नाम से ये जगह है प्रसिद्ध।
अच्छा, रातू में हैं आप लोग। अच्छा जी,
और बाकी ये कंपनी का शुरुआत में एक साल हुआ है अभी, और इसमें काफ़ी सारे मशीन इंक्लूड किए हैं हम लोग, जैसे धान machine, paper plate machine, oil machine, pulveriser, पत्थर चक्की।
अच्छा, हाँ, अच्छा, लघु उद्योग से जुड़े बहुत सारे चीज़ें आप यहाँ पे निकाल रहे हैं।
जी।
चलिए बहुत बढ़िया। तो चलिए भाई वीडियो की शुरुआत करते हैं। आ, ये जो आ, Rice Mill Machine यहाँ पे पड़ी हुई है सर, दो तरह की मैं देख रहा हूँ यहाँ पे, तो बारी बारी से थोड़ा सा बताएंगे कि ये जो Rice Mill है ये कौन सा Rice Mill है?
ये सर फेमस है six and seventy rice mill.
अच्छा,
ये machine six and seventy rice mill है, जो किर्लोस आइसर इंजन के साथ है, Self start.
इसमें इंजन वाली हो गई है, आइसर इंजन के है।
इसमें बैटरी लगी हुई है, जो चाबी घुमाइए और मशीन चालू।
हम्म, अच्छा, तो भाई देखिए ये चाबी वाली मशीन है, यहाँ से आप देख सकते हैं बहुत लोग जो है पुराना हैंडल लगा लगा के जो है इंजन स्टार्ट करते थे, ये है कि एकदम सेल्फ की तरह चाबी मारी और स्टार्ट हो जाएगी।
स्टार्ट हो गया।
अच्छा, तो ये जो किर्लोस्कर की जो इंजन है ये तो डीजल से चलती होगी सर?
सर ये आइसर का है।
अच्छा सॉरी, आइसर की इंजन, ये आइसर की इंजन तो डीजल से चलती होगी।
जी जी डीजल चलती है।
अच्छा अच्छा, घंटे में डेढ़ लीटर, नौ कुंटल यानी कि धान कूटती है, उसमें से मतलब कितना चावल निकलेगा?
घंटे में डेढ़ लीटर इसका खपत है और नौ क्विंटल धान कूट के देती है। छः क्विंटल, छः साढ़े छः क्विंटल के आसपास।
छः कुंटल। अच्छा
और वो भी एक बार में पॉलिश करके सर, इसको दोबारा डालने का कोई आवश्यकता नहीं।
अच्छा, यानी कि ये फुल फ्रेम में काम करेगी। यहाँ पर सीधे धान डालना है और यहाँ से ये पॉलिश करके ये चमचमाती चावल यहाँ से निकल जाएगी। बहुत बढ़िया, क्या बात है। अच्छा एक बात बताएं कि ये जो इंजन का सेटअप हटा करके इसको ट्रैक्टर वगैरह से भी अटैच करते हैं, कर सकते हैं, बिजली से भी अटैच कर सकते हैं?
जी आराम से। ये ट्रैक मोटर पे, ट्रैक्टर पे, इंजन पे, लाइन शॉट पे, तीनों से चलती है, चारों से।
हम्म, अच्छा, वाह क्या बात है भाई, बहुत शानदार।
जी।
तो ये हो गई सर आइसर इंजन वाली, और ये वाली जो है यहाँ पे, ये वाली कौन सा मॉडल है?
ये सर किर्लोस्कर है, बारह एच पी एयर कूल।
हम्म,
इसमें आपको हैंडल स्टार्ट आएगा, जिसका बजट कम है वो ये मशीन ले सकते हैं।
अच्छा अच्छा, यानी कि इसमें आपका वो चाबी मिसिंग हो गई।
चाबी सिस्टम नहीं है, बस इसमें आपको हैंडल मारना पड़ेगा।
अच्छा, हैंडल मार के स्टार्ट करेंगे।
बाकी प्रोडक्शन भी इसका धाकड़ है, घंटे का करीब ये सात सौ से आठ सौ के जी ये भी धान कूटती है।
हैं, अच्छा, तो ये बता दे तब तो ये ज़रूर उसके मुकाबले ये सस्ती होती होगी।
जी कुछ इसमें कम है, बाकी दोनों सही है।
जी, प्रोडक्शन वाइज सेम है।
जी।
आइए सर इधर आ जाइए, थोड़ी सी हम लोग बात करेंगे। चलिए, तो ये तो मशीन की थी जानकारी, और देखिए कितना बढ़िया यहाँ पे है कि आप इसको चाहें तो कहीं भी शिफ्ट कर सकते हैं इन मशीनों को। इसमें चक्के लगे हुए हैं, पूरा बेस पर बना हुआ है। इसको डायरेक्ट आप खेतों में ले जाइए, दरवाजे पर ले जाइए और भैया वहीं पर जो है अपना काम कर लीजिए और पैसे कमाइए। जी
कस्टमर के इसके सर आप गली मोहल्ले कस्टमर के घर पे जाके उसका धान कूट दीजिए।
जी, ये बहुत बड़ी फैसिलिटी है। तो अच्छा एक बात बताएं सर कि ये जो हिंदुस्तान मशीनरी एंड टूल्स जो है, ये Rice Mill Machine पे क्या इसकी वारंटी और सर्विस कंडीशंस क्या होते हैं आप लोगों के?
सर ये चैम्बर का एक साल का गारंटी है, अगर एक साल में ये क्रैक होता है तो इसको लाइए, हम इसको रिटर्न करके नया आपको दे देंगे।
हाँ। अच्छा, ये वाले इसमें टूटने की भी संभावना रहती है क्या?
जी बहुत कम ही है, लेकिन सौ में एक दो हो जाता है तो हो जाता है।
जी, तो इस पर आप देंगे।
ये एक दीजिए एक साल।
अच्छा, उसके बाद फिर इसमें सर जाली है, बेल्ट है,
जाली बेल्ट की गारंटी वारंटी नहीं आती है सर, वो तो कुटाई के ऊपर है।
नहीं आती है, आप अपना ऊपर है, और इंजन जो है वो कंपनी देखेगी।
जी सर। इंजन का एक साल भर कंपनी देखेगी।
अच्छा, तो जाली और बेल्ट पर थोड़ा सा आ जाएं सर कि थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को ये ज़रूर बताइए कि जाली जो होती है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है Rice Mill Machine में, तो एक जाली का लाइफ क्या होगा?
एक जाली का लाइफ करीब सोलह से बीस टन।
अच्छा
और भूसे की बात करें तो बारीक और मोटा वो जाली के ऊपर है, जैसा जाली लगाएंगे वैसा आपका भूसा मोटा पतला होके आते रहेगा।
अच्छा, तो ये जाली हो गई, तो लगभग मतलब सोलह टन तक चल जाती है।
ये जाली है सर। जी सर, इसको पलट के लगाना है, एक बार इससे लगा दिए फिर इसको उल्टा करके ऐसे लगा दिए, इससे लाइफ इसका ज़्यादा रहेगा।
अच्छा, क्या जाली की अगर मान लीजिए ये टूट जाती है सर तो क्या फिर दोबारा क्या प्राइस देना पड़ेगा?
सर इसका कीमत मार्केट से तो लोग बोल के ले लेते हैं, ओरिजिनल का बारह सौ पंद्रह सौ, लेकिन ये ओरिजिनल आपको मिलेगा सिर्फ अट्ठारह सौ में।
हम्म। अच्छा, ओरिजिनल का दाम अट्ठारह सौ रुपया है, मतलब इसमें डुप्लीकेट भी बहुत मिलता है।
जी। बहुत बाज़ार में बहुत डुप्लीकेट है।
भाई क्या बात है, मतलब चोर बेईमान भी लोग बैठे हुए हैं भाई, तो संभल के आप। अब हम लोग तो भाई वीडियो बना रहे हैं तो उतना पहचान नहीं है कि कौन सा ओरिजिनल है कौन सा डुप्लीकेट है, लेकिन थोड़ा सा ये बता सकते हैं क्या कि ओरिजिनल डुप्लीकेट और क्या फ़र्क कैसे मालूम चलेगा?
सर ये क्रोम का है, इसमें लॉक दिया हुआ रहेगा तीन, और ये क्रोम बॉडी का, आप इसको पटकिएगा तो पता चल जाएगा कि ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है।
हाँ। अच्छा, चलिए भाई, आ, बहुत बढ़िया।
जी। और सर इसमें चुंबक चिपकाने से भी नहीं चिपकेगा।
अच्छा, इसमें चुंबक चिपकाने से नहीं चिपकेगा।
नहीं, यही पहचान है इसका।
अच्छा, तो चुंबक वाली ठीक है, क्या कि भाई पटकिएगा तोड़िएगा तो फिर नुकसान हो जाएगा, चुंबक से आप पकड़ लें, बहुत बढ़िया। तो सुमित जी से थोड़ा सा आग्रह भी करूंगा कि सर क्या स्टार्ट हो सकती है अभी?
जी सर, अभी धान कूट के आपको दिखाएंगे।
अच्छा, तो चलिए सर थोड़ा सा इसको किया जाए, दिखाइए भाई। देखिए यहाँ पे जरा सा कैमरा दिखाइएगा, यहीं पे चाबी है जी, और यहाँ पे देखिए स्टार्ट करने जा रहे हैं। वाह क्या बात है। और देखिए ये स्टार्ट हो गई, स्टार्ट हो गई, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और ये धान डाल रहे हैं, आप लाइव देख रहे हैं। ओ हो हो, थोड़ा सा गिर गया नीचे, कोई बात नहीं, लाइव डेमो है सिर्फ दर्शकों को दिखाने के लिए कि भाई ये सामने हमने इसकी आपके कैसे मशीन चलाई जाती है, कैसे यहाँ पे चावल निकल रही है। और देखिए यहाँ से खोलेंगे तो यहाँ से प्रोसेस होके निकलेगा। तो यहाँ पे सेटिंग करने की जरूरत पड़ेगी और यहाँ पर सेटिंग किया जा रहा है। अब देखिए यहाँ से ये चावल निकलने लगा। मतलब कितना आसान सिस्टम हो गया कि सिंपल एक चाबी आपने दिया और वहां से वो काम शुरू हो गया। तो भाई बहुत शानदार है। यहाँ पे भूसी देखिए, यहाँ पे दिखा दीजिए, यहां से जो है भूसी निकल रही है। तो चलिए ये बहुत ही मतलब, और जो चावल की क्वालिटी है आप देख सकते हैं यहाँ पे, बहुत बढ़िया अच्छी प्रोसेसिंग है। ठीक है सर, आप बंद कर दीजिए, बंद कर दीजिए, बंद करवा देते हैं क्योंकि भाई इंजन से हो रही है तो इसलिए आवाज बहुत ज्यादा है और भूसी भी उड़ रही है, क्योंकि भाई हमने कोई तैयारी तो की नहीं थी, बस ऐसे ही बोला स्टार्ट कर दो और उन्होंने स्टार्ट कर दिया। तो थोड़ी डस्ट वगैरह ज्यादा हो गई है। ठीक है सर, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। अब ये काम तो हम प्रोफेशनली कर नहीं रहे हैं, आज हवा थोड़ी सी तेज है और थोड़ी सी बर्बादी भी हो गई है डालने के क्रम में, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया सर कि आपने लाइव दिखा दिया दर्शकों को, ये बहुत बड़ी बात है।
जी सर।
क्योंकि दर्शक के हमेशा कमेंट आते हैं कि भाई लाइव चला के आपने नहीं दिखाया, लाइव चला के नहीं दिखाया। तो देखिए भाई मशीन पड़ी हुई थी, हमने लाइव भी दिखा दिया। और बढ़िया है कि 900 किलो धान इसमें डालेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं क्या मस्त क्वालिटी जो है ये चावल निकाल रही है। ये 600 किलो चावल आपका प्रोसेस कर देगी। और अगर चावल के सीज़न में अगर आप इस चीज़ को खरीद रहे हैं तो मेरे ख्याल से बहुत ही आसानी से आप चाहें तो रोज़ाना 2000 की कमाई कर लेंगे, क्योंकि भाई बहुत डिमांड रहती है और वक्त पर ख़रीदें। लेकिन सबसे पहले बात हम जानना चाहेंगे सुमित दुबे जी से कि इसकी क्या आपने कॉस्ट रखी है, लागत क्या रखी है?
सर ये पूरे ऑल इंडिया में आपको सबसे सस्ता मिलने वाला है।
अच्छा,
जी, रेट में ये दस हज़ार आपको कम करके देंगे, जो आपके वीडियो के माध्यम से आएंगे उसको दस हज़ार का डिस्काउंट मिलेगा।
हम्म, ये सबसे सस्ता की गारंटी कैसे मिलेगी सर?
सर आप ऑल इंडिया पता कर लीजिए, उसका स्क्रीनशॉट लेकर आइए कि सर ये इतना में दे रहा है, उससे दस हज़ार हम कम में देंगे।
अच्छा, हाँ, तो भैया एक काम जरूर कीजिएगा, पहले इनसे लेने से पहले चारों बगल पता कर लीजिएगा और उसके बाद ये वीडियो में एक्सेप्ट कर रहे हैं कि जो मार्केट में रेट है उससे ये दस हज़ार सस्ता देंगे। तो सर ये क्या ऑफर में ही शामिल है, कोई ऑफर ऑफर है जिसमें डिस्काउंट दे रहे हैं?
जी सर है ऑफ़र, इसमें आपका पूजा तक, छठ पूजा तक।
अच्छा जी, अच्छा मतलब ये जो फेस्टिवल सीजन चल रहा है।
जी, ये पूजा त्यौहार का जो सीज़न चल रहा है इसमें आपको दस हज़ार इसका छूट रहेगा।
हम्म, अच्छा, कब तक सर?
सर छठ पूजा तक।
छठ पूजा तक दे रहे हैं।
जी।
भाई क्या बात है, दशहरा है, दिवाली है, छठ है, तो भाई आएँ। और जो सबसे बड़ी बात, इन्होंने प्राइस तो नहीं खोला है, लेकिन इनकी ये बड़ी ही कॉन्फिडेंस से इन्होंने बोला है कि जो अगला दे रहा है उससे दस हज़ार रुपया सस्ता करके देंगे। तो भाई आइए, बिहार स्टोरी की वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो स्क्रीनशॉट भी ज़रूर ले लीजिएगा और सर से आके मिलिए। सर आपसे कहाँ मुलाकात होगी?
सर आपको Ranchi Jharkhand आना होगा, रातू चट्टी, रातू पोस्ट ऑफिस से दस कदम आगे है रातू चट्टी, बस वहीं पे आके कॉल कीजिए, हमारा आदमी आपको ले आ जाएगा।
अच्छा, हाँ। हाँ। हाँ, क्या बात है।
जी सर।
चलिए सुमित दुबे जी बहुत बहुत थैंक यू. और दोस्तों फिर मुलाकात होगी फिर किसी नए जगह पर किसी नए मशीनरी के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।